ओके जी, अब हम आपको लेके चलते हैं, हमारी लाब्स की तरफ, we are very proud of our labs. ये बाइमेडिकल साइंसे में हमने डिवालप की हैं, one of the best labs in पाकिस्तान, और आपको पूरे पाकिस्तान में कहीं पर भी इतना अच्छा equipment एक रूफ के नीचे नहीं मिलेगा. We'll start with PCR and post-PCR lab. पहले हम चलते हैं, पेसर लाब में. यहां पर मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारे पास हर रेंच की PCR मशीन माजूद हैं, जिसमें कि हमारे पास 3-block system भी है, single block system भी है, dual block system भी है. हमारे पास 12 ProFlex QPCRs भी मौझूद है हमारे पास Sanger Sequencer है हमारे पास Next Gen Sequencer है जो के बहुत कम किसी उनिवस्टी में मिलता है और जहां पर मिलते भी हैं वहां पर भी mostly बंद पढ़ हैं It is not the case in our university हम इनको यूटिलाइस कर रहे हैं हमारे students इनको पर काम करेंगे हमारी Bio Technology की Labs में हमारी Bio Medical Sciences की Labs में Bio Informatics की Labs में ये Lab बहुत important role play करती है इसको हमने बाकी सारी Labs से Cordon Off किया वह है और उसकी वज़ा ये है कि यहां से अब जो हम Next Lab में चलेंगे which we call as Post-PCR Lab Post-PCR Lab हमारी PCR Lab से अलएदा है उसकी वज़ा ये है कि Post-PCR Lab में हमारे पास बहुत सारी इस तरह की चीज़ें होती है जो के कर्सेनोजेनिक होती है तो हमने students को उससे दूर रखा हुआ है कि हमारे students जो है वो यहां से कोई भी contaminant लेके बाहर ना जाएं This is our Post-PCR Lab which is fully equipped with all the equipment which is necessary such as horizontal gel electrophoresis system vertical gel electrophoresis system इसके इलावा हमारे पास western blot system है यहां पर हमारे पास different kind of centrifuges है हमारे पास water purification system है जिसमें हमारे पास ultra purified water आता है RNAs, DNAs free water इसके इलावा हमारे पास gel documentation system है यह रहा जी हमारा gel documentation system इस Airbride 1500 जो के highest of the range है इसको हमने lab को fully equipped किया वह है और यह वो lab है जहां पर अभी recently हमारे students ने DNA extraction kit बनाई है RNA extraction kit बनाई है खुद under the supervision of Dr. Nassir और अभी हम उसको commercialize कर रहे है DNA extraction kit is already in the industry it is commercialized और RNA extraction kit पे मजीद काम हो रहा है उसको बेहतर किया जा रहा है which has come out from working in this lab इसी तरह हमारे पास और labs है which are wonderful I'll hand it over to Dr. Farooq for the next lab जो के Dr. Farooq के expert है that is microbiology जी थैंक यू तो मैंचिए जैसे के madam आपको explain करती कहीं है different labs के बारे में तो यह हमारी post PCR and PCR lab थी अब मैं आप लोगों को microbiology lab के तरफ लेके जाता हूँ microbiology की lab हमने आई है बहुत ही बड़े अच्छे तरीके से जो है वो इसको डिजाइन किया वा है अगर आप इस पे गौर करें हमारे पास इस lab के अंदर तो अली रजा साथ वैसे अंदर तो आप नहीं जा सकते थी के because हमारे पास यह पेंट्स हुए वे total 11-12 laminar hood flows है जो के teaching labs में मौझूद है यह heart जो इसकी lab है basically microbiology की यह इसके अंदर मौझूद है इसके अंदर जो है वो ना सिफ हमारे पस incubator minus 20 freezers fridge है इसके लावा जो हमारे पस इसके अंदर जो है वो basically ultra centrifugation की machine भी मौझूद है जो के बेसिकली पाकिस्तान के अंदर at least जो है वो किसी university में भी नहीं है different vice chancellor students जो है वो proper protection जी जी बाकाईता इसकी biosafety के हमारे training होती है जब बच्चा लाब में आता है research के अंदर तो बाकाईता वो train हो के फिर इन लाब्स के अंदर सकता है वैसे हम उसे अंदर नहीं होन देते because biosafety जो है वो first priority होती है so the good thing is that कि आप उने प्रैक्टिसेज भी जो है जी बिलकुल ऐसे है हमारी teaching labs हो है उपर वाले फ्लोर में मौझूद है हम मैं और Dr. Humaira आपके साँ चलते है और हम आपको teaching labs वो विजट करवाते हैं तो please आईएगा यहां पर यह मैंशन करना बहुत जूरी है कि यह two of the labs which are the research labs they are used in research as well as for teaching यह जो particularly उपर हमारी चार labs हैं यह particularly for teaching purpose हमारे BS के students में आते हैं और at one time almost 50 students एक lab में से रिखे जा सुते और हमारे students इसमें काम करते हैं Dr. Farooq यहां पर सबसे अच्छी बात मैं आप तो यह बताओ कि जिस वक्त हम भुद BS कर रहे थे we were never allowed to go into a lab, we were never allowed to touch any equipment लेकर अभी हम इस वाक के बहुत proud feel करते हैं कि हमारे students इन equipment को ना सिरफ explore करते इसके पर काम करते हैं तो बेसिकली 4 autoclave machine अभी को latest equipment यह उसके अंदर होता है अभी इसके यह पर autoclave इसलाइजेशन चल रही है जब आपको पता है कि साइंटिफिक बैग्राउंड से जो लोग है जब भी आप कोई भी इसना का काम करते हैं तो आपको इसलाइजेशन के मेकनिजम से गुजरना पड़ता है तो बेसिकली autoclave machine is running हम आपस we are coming towards the hematology and pathology lab basically hematology and pathology which is biomedical sciences को cover करते है और यह हमारी teaching lab है door close इसके ही होते है because हम आपको इसलाइजेशन और हर चीज़ पर बेसिकली खियाल रगना पड़ता है तो यह basicly है hematology and clinical chemistry के लाब है अगर आप सामने देखें hematology analyzer semi-automated just for sake of teaching to the student के बच्चा आके बाकाइदा सीखे के उसमें blood picture कैसे देखनी है chemistry test है basically hematology analyzer complete cbc student देख सकता है इसके लाब हम आपस chemistry analyzers महजूद है all things जो है उसके major तर सकते है और एक रिपोर्ट जनरेट कर सकते है इसके अलावर जैसे आपने नीचे microbiology lab में incubators देखे तो mini incubators हमारे teaching lab के अंदर मौजूद होते है इसी तरह का ultra centrifugation machine है हमारे पास 4 degree जो है वह हमारे पास fridges है हमारे पास range है जो है बेसिकली बेकायदा centrifugation में जिसके अंदर minus 4 और room temperature पे काम करने वाले हर lab के अंदर हमें light microscope मौजूद होती है ताकि students अपनी slide जो भी blood की prepare करते हैं वो यहाँ पर देख सकें बहुत class के जो हमारे pre-size जो है वो being balance मौझूद है हमारे बकाइदा lab में काम स्टार्ट होगे है अगर आपकी dust winds पर नजर डालें तो बकाइदा colors के साथ जो के who ने basic करी इसको वो किया वाए तो उसके अंदर बकाइदा different जो है वो बचों को educate किया जाता है before coming to the lab कि किस तरीके से उन लोगों ने basic dust winds को in labs को use करना है यह हमारे पस fume hood मौझूद है जब भी chemical mixing होती है आपको पता है उससे fumes निकलते हैं यह highly dangerous हो सकते हैं तो that purpose हम लोगों ने इस तरीके से किया वाए कि student जो है वो इस लैब के अगर इस पर गोर करें अली रजा साथ तो आप देखें है पर group number 9 और यह क्यूंकि इस लैब में लास्य मैंने medical biology का course पढ़ाया था तो basically दो दो students को एक desk a lot होता है जिनके पास दराज हर चीज होती है और वो बच्चे अपना काम यहां पर easily perform करते हैं इसवाद अगर आप सामने देखें तो तीन students मौझूद है basically यह MS students है और यहां पर जो है वो basically BS तरह से देख रहे हैं और पाक उस्चे फाकुष उले में आने के बाद आप क्या समझती है कि क्या मतलब change है इसके अंदर Assalamualaikum Sir जो मेरा पहले experience था जिस university से मैंने BS किया था वहां पर resources बहुत जादा लिमिटेड थे तो यहां पर आने के बाद एक तो हम लोगों का knowledge gap बहुत जादा था और हमारा जो है overall experience comparative to my BS program MS में में रहे बहुत अच्छा experience यहां पर आप Okay thank you so much Sundas, let's go Ali, we are going to two labs और basically जो सामने अब हमारा पर आस लाब आरी यह भी teaching lab है हमारी Biochemistry and Molecular Biology की lab है इसको basically जो है वो look after Dr. Humaira करती है Dr. Humaira over to you please explain कीजे का कि क्या है lab Thank you very much यह हमारी Molecular Biology और Biochemistry की lab है It is well equipped with all the instruments जो के Molecular Biology में इस्तमाल होते हैं Fridges हैं हमारे पास 4 degree, minus 20 degree हमारे पास हर range के centrifuges हैं हमारे पास nano drop वगरह है, nano drop जिसमें के हम DNA की quantification कर सकते हैं RNA DNA की quantification कर सकते हैं हमारे पास DNA concentrators हैं यहां पर के हमारे पास हम अपनी मर्जी की quantification कर सकें हमारे पास various scans हैं इसके इलावा, there are few students who are working here यह Master's के students हैं We can ask them their experience के इनका अपना के experience है इस Lab में Taiba, she is one of my students in Master's as well, she is working with me Taiba, would you like to explain a little bit about your experience here पर आप कहां से आई हैं और यहां पर आपका क्या experience है Please And here like my experience is till now very good अभी तक मेरा जतना experience रहा, बहुत अच्छा रहा Labs are really very equipped बहुत अच्छी labs है, सब कुछ बहुत अच्छा है यहां पर Environment बहुत अच्छा है, like you will feel comfortable and secure here And I am doing my Master's research in like cancer associated with cell lines and culturing So my experience till now here is very good and I am really very satisfied I am very satisfied, I am very satisfied And I will suggest to you that in this region There is such a good institute in this region This is a very good thing and you have to come and join So Okay, here I will definitely mention one thing Tayaba's background is from Islamabad She has done her BS from ComSat's Islamabad And she is here and now she has taken admission and Masters here Last year, you have seen something here This is why she has come here And she is fully satisfied Humaree saath yaha par afghani students mi hai International students mi hai Yes, international students mi hai They are from Afghanistan I will also ask one of them ke wo thoda sa apne experience share kar lehen That will be very good for us Mubeen, please apne Can you please tell about your experience here at PFISD? Thank you My name is Abdul Mubeen and I am from Afghanistan I am doing my vital program in chemistry And now I am doing here MS Biotechnology I am in third semester I still didn't start my research process but I will do it within a few days And I have a good experience and a good study high quality in this university It is our pleasure And I got a little training about microscope A few days ago But we will do and now we are working on the next extraction in this laboratory It is a microbiology lab Thank you Mubeen Thank you so much And you guys are looking very nice Thank you very much And you are looking very nice Thank you very much Yes Very nice So as you can see here Ali There is also a microscope There is also a microscope There is also a microscope Water purification There is also a microscope There is also a microscope Now we are going to the next lab Which is our third teaching lab Which is our third teaching lab I will visit you So we are well equipped We are well equipped We are well equipped In labs and equipment I have told you Because When you work on biomedical sciences So basically When there is no equipment Then it cannot be research If you look here This is basically You will look at the shower Which is the first priority list Because we are going to Very soon So we are going to Certifications So students Ease And in the center This way Any accident Because there are accidents There are mistakes So if there are accidents If there are accidents Then there is Eye shower There is Eye station It is called the shower In which students Students are trained Students And students use it And they can save you Accidents So if you look at Molecular Endocrinology And Transnational Medicine Lab And basically In this Students Teaching equipment Which students In biomedical sciences So basically Anatomy and Physiology And in the Physiology We have basic equipment We have basic equipment We have a basic equipment Dr. Bakar He is assistant professor He is assistant professor He is assistant professor And he is also Medical doctor So in physiology And this kind of course We have basic equipment We have a basic equipment So please This lab Please tell us You can see You can see Here basically We have not only Research oriented equipment And instruments But we have basic teaching equipment We have basic teaching equipment Just as you can see On your right Specifically We have the teaching Spirometer This teaching spirometer This is basically So you can see Teaching spirometer Training Hasil Can be Computer based But here We have it In our closet This is the computer Used for that Spirometer We have income So you can see E.c.g. machines We can see You can see E.c.g. machines We have fully packed C.c.g. etc. So, if you have a check And you can see B necessarily B teach to In start of that For the lab We have to go And leave a What about This one For the This one C.c.c. बाखर नहीं आता है तो एम लोगों ने सेफटी को साथ सत मते नज़र रखते हुए अपनी लैप को डिजाइन किया है हमारे पर एक बड़ी इंट्रस्टिंग लाब मौझूद है, थैंक यू सो मैश डॉकर बकार, हमारे पर एक बहुत अच्छी लाब जो है बेसिकली यहां पर मौझूद है, एक बड़ा हार्ट कोर एरिया जो है वो बेसिकली हमने इंटर्ड्यूज करवाया है, पी एफ आफ आ लाब जो है वो हम करवा सकते हैं, यह हमारी इन-विट्र फट्रलाइज़ाजीशन की लाब है और इसको भू बिल्कुल सेपर किया गया है, दोर्स क्लोज होते हैं यह विजिट कर रहे हैं यह भी थेखे हैं इन पर यहां पर करवाया है होता है, ताकि किसी किसम कोई इस्ट इसकोट्रोड घड़े अन सबसके निषनी इसपसे हैं मोजुआ यह मेरा यह रहे हैं अधिक ऐगृ उन्ट्रैज अं तो मैं जब यहां पर आई हूँ तो मुझे लाब्स की जाज़ विल एकुप लेगी है और बहुत मतलब इनके जो हमापस इंस्ट्रमेंट्स जरूरत थे हम लोगों को तो वह उसकी रुकारमेंट्स पूरी हो रही थी साथ-sाथ में भी हमारा प्रोजेक्ट शूरु होने वाल है हम करें हमें साथ-साथ यह मैक्रोस्कोप्स की जरूरत हैं यह बहुत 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 लेकुप हैं अब हम रपे से माइक्रो स्कोप प्रयूंगत आपकंते हैं । इसे चैनल अम हैं में सब data क्रेश कर रुधा कि पर तर सब कन पा सभ़ोगा, causation न वह कर यह सबाएं के न बने अपहँ पर उन्हे हैं वह एक्चुली आपर इंप्लिमेंट हो रहा है। यह सर रही है, क्योंकि प्रॉजेक्ट आपके बिल्कुल यही बात है। आप पर बता सकते हैं कि आप किसी कोई इंड्रिय में किसी प्रोजेक्ट आप या आने वाले दिनों में आपके कोई कमिट्मेंट आप रहे हैं। विज रिसेंटली हम लोगों एक प्रॉजेक्ट कंप्रीट के अर्न एक्स्ट्रक्शन किट के ऊपर और वह हमारा वह हो भी गया। इसके ऊपर रिफेंट सैंप्ल रन कीए गया। उनका रिजल्ट वी पॉस्टिफ आया है। अब जिस तरह मेरा MS का काम है, मैं हर्मून्स पर काम कर रही हूँ, तो वो देखें, आप उनके पास हम काम कर रहे हैं, और हम वेरी सुन इसको लेकर आएंगे मार्केट में So what will be your sincere suggestion for your students? मैं कहरे हूँ कि वो मस्ट आना चाहिए उनको यहां पर क्योंकि ऐसी लैब्स कहीं पर भी नहीं मिलेंगी तो यह मैं बता रहे हूँ कि एक सीरे सजिशन है कि लाजमी आना चाहिए So the admissions are still open? Yes sir, absolutely The admissions are open and our 6th and 10th medical center test, thank you so much Yes sir, this is an old lab, this is a tissue engineering lab basically Tissue engineering which has a very good equipment, we have a 3D bioprinter This is the reason we have here, basically Dr. Fazli in this lab So sir, please tell us about this 3D bioprinter I heard that Dr. Fazli has some patents that are registered So which is a great success even then for Dr. Fazli and Dr. Fazli And for Dr. Fazli, please tell us about that What is the patent and what is the benefit of your institute And what is the benefit of your institute? Thank you very much, Dr. Farukh has introduced this lab It is a lab of tissue engineering and 3D bioprinting technology Here we have different kinds of experiments And Dr. Ali Raza has said that recently we have a patent The patent office of Pakistan The patent office has been granted The U.S. has been under consideration And we hope that it will be very soon It is basically a treatment for the burn patient Which we can say that we are trying to develop artificial skin Which we can develop burn patients As we know that Pakistan has a big issue That we don't have proper burn units We have a lot of equipment in our patients So our patients have a lot of problem We have a lot of problems So our patients have a lot of problems We have research for several years And our initial phase has been completed That is the patent And inşallah we will have a lot of commercialization And go to our side This lab has a lot of equipment But the best equipment It is the best equipment It has recently delivered It is not only that in Pakistan We have a lot of equipment We have a lot of equipment This is 3D BioPrinting This is what we can do What we can do We can print the tissues We can print the tissues If it is soft tissue Or this is soft tissue This is soft tissue For example If it is skin We can make it artificial skin If we want to do liver We can print the liver We can print the liver We can print it This is also It is also Other applications Like pharmaceuticals Treatments And many other applications Here Currently Our projects are going There are 2-3 projects But there is one project Which is very mature stage And we Bacteria Especially This is Genetically engineered bacteria We have utilized And we have made bio materials And we will print this bio materials Then we will print this And we will print it We can use it Directly As a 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 accident की जो प्लेस है वहां से hospital तक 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 प्रॉडिक्ट शेप तक लेके जाएंगे आप जी इन्शल्ला जी इन्शल्ला उसकी दो फेजिस है एक इसको वर्डवाइड अगर हमारी स्टूडेंट इसको सर्च कर सके अपने जो इंटरनेट है इसको बायो सलेलोज क्याते हैं त की हमने टेस्टिंग भी शुरू किये हैं हम उसके पैकेजिंग और उन चीज़ों पर जा रहे हैं और इन्शल्ला विदिन टूर त्री मॉंथ यह आपका एक पाफ आस्ट्रिया का एक स्टार्ट अफ होगा जो कि स्पीन आफ की तरफ है जी बिलकुल ऐसा ही है इसमें फिकल पाकिसान में बार्न रेट और अटरी मेडिकल फिसी बूत होता हैं और जैसे आपने बताया कि इस्टेंटली उनको फॉस्टेर के लिए यह बहुत रिक्वाइड चीज है तो यह तो काफी रिक्वार्मेंट होगी इसकी तो यह उस प्लैनिंग ओने जे जी हम तो लोकल जो एकटाबाद में है उसके साथ हमें टाच है और इंडस्ट्री के साथ भी है और कल ही जो जो वीकेंड से पहले फ्राइडे था उसमेरी जो यह जिसने यह हमें प्रोवाइड किया से लिंक वालों के साथ हमारे एक डीटेल मीटिंग हुए है and they are also want to come in Pakistan and they want to collaborate with you in Pakistan the 3D technology is to introduce it to the future they are interested in because you have STZA status so if you have import and other factors if we talk about the cost wise like the thing is the product costing and so and so so we have a lot of market yes one thing I want to share with you that we are not only relying on this we have Chinese partners with our joint project and we want to manufacture this 3D printer here we want to manufacture it and we want to do it and we are ready for use in China and we will start it in Pakistan next year we have some students so can we talk with them bioprinting and my aim is to develop different hydrogels to print skin tissues and similarly utilizing these these hydrogels as a biomaterial for printing artificial skin thank you so yes um comset university apteabad itself is a great institute i have learned a lot uh but में यहाना चाहँ हूंगी, इस इसे इसे इसेे इसे तूदित इसे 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 पेरodles इसे कि मे अंभाट बाजब को से ब्लीम क्यों मे एक राद संथड़िकरिमी नियर्स नि तकråप होगी डेलेग। what is your message for the students, both for UG and PG? I want to give a message that if you utilize this is the best institute for utilizing your skills for serving humanity this university is fully equipped with the instruments you want you didn't find in any university this University gives you the skills to utilize that instrument because we have access to all instruments freely we are using every instrument and recently we have to prepare biomaterial that is known as cellulose. What about the skills of the faculty? Are they cooperative? Are they qualified? They are very qualified. All our PhD scholars and they guide us very like they are very supportive in research and we are very blessed to have a faculty like that. There is a very common question for students. Do you have labs that are open? Do you have any kind of difficulty in other universities or when you go to labs or you get locked or something like this? No, it is not like that. It is itself a lab attendant who has the responsibilities of the lab but our supervisor allows us to take the key from them. So you can freely use your labs and ask for your time? Yes, from 9 to 5. Thank you. Assalamualaikum. Assalamualaikum. My name is Shazma Yousaf and I have done my BS from GPGC and I have done my bachelors in GPGC Haripur? Yes, yes, from Haripur in Zoology. And as I know about this university, because it is a skilling university, so I didn't know about it, I didn't know about it. So I did my best and teachers are very cooperative here. And I am doing my research project by making hydrogels for cardiac patches and inshallah soon I hope that my work will be done. So how many times have you been here? Almost one year. So what do you think so that you have been in this one year in this one year? है बहुत कुछ मैंने सीख है स्पेश्टी टीचर से अपने कुलीग से चैनिंग्स यहां पर बहुत जादा होती रही हैं इंटनेशनल सिंपोजियम हमने अटेंड कि हैं बगादर टीचर्स हमें सपोर्ट करते रहें कि हम जाएं उनको अटेंड करें टीचर्स घंडें इंडेंस डिचने अपने पिर लड़का ए संपोर्ट करते हैं अगर हम दाओन भी हो जयें इस माइले में लेकिन लेकिन अब बागी पूर्पर और इसलिए यहां पर पेसिलिटीज और ऑपरचुनिरीज जाद हैं, यहां पर स्टाफ बहुत कोपरेटिव है, इसके लावा यहां पर हमारे पस इंस्टूमेंट्स काफी जाद हैं, क्या हम अपनी रिसर्च में काफी कुछ यहां पर कर सकते हैं, जो मैंने BS की है, काफी कुछ था, लेकिन यह फिसलिटीज वहां पर नहीं थी, कि जिसमें हम काम कर सकें, तो MS के लिए यह बेस्ट है तो, इसलिए, हम पूरी कोशिशिश करेंगे, क्याईटिया, इंडाफ, M.Phil और PhD में आप लोग अपने जो के आपनों की फ्यूचर हैं, गो सब्सक्राइटिंग और इसकी जो पीछी जो मायंड था, वो बैसिकली यही तीन स्टुटेंट थे और सब्सक्राइब कर दो स्टाइप का जो यही स्टुटेंट जो लेकिया हैं, अच्छा अच्छी बात जो है, आप लोग आपको बताओं कि हमारे जैसे फॉर एक्जांप स्टुटेंसेटियों सेफूलों के लिए पास प्वालों के पास जाकर बैस्टू था इंडस्ट्री आत्यूश्य मैनले ले के आएं फॉर बिल्कुल ऐस पर रहिए के यह सब्चछन किया है। कि वहाँ पर एक इन्विरस्टी को रांग करने के लिए अधिनिस्ट्रेटिव रिश्टी एड जी क्या पो सकती है भले वो रिसर्च रो अधिनिस्ट्रेशन हो और ठीचिंग हो हर रीजिए में हमें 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 वी है और फोर मंस ट्रेनिग यह और इसके लाव अग्वार कि य है जिसका हम आँ पर स्टैलरस 8 का मॉडल जो है वो मौझूद है और उसके लिए हम लोग ट्रेन जो है वो सारी फॉकलिटी जो है वो जर्मनी गई भी थी जर्मनी से ट्रेंड हो के आई है तो हमार वो बसी कि इस तार दीच आपको पता है सल कल्चर की और बसी करी जो हमारे हमारे पास और 12th लैब हमारी इंडस्ट्रियल और इसकी डिजाइन हो रही है तो आपको जो है मैं सबसे पहले चाहिए वो कनफोकल माइक्रोस्कोप शो करना चाहता हूं क्यूंकि वो फेसिलिटी इसके साथ मुझे एक बहुत अच्छे से एक रूम सा दिखाई दे रहा है जी जी यह बेसिकली मुल्टी पॉपस हॉल है हम लोगों ने और्गनाइज इस तरीक से किया अली रजा जिसमें स्टूजिंट्स टीचर्स आपस में बैठते हैं बात करते हैं फ्रीली मुल्टीपल क सबस्क्राइज भीकें से लिए यह धार यह माँेश एक खर साह्च्छे सामस्का ने पर रौ को रिकली बैठ इस तरह की दिख दिखने के लिए के बीधार को वह Mamis को बागने नहीं है हमार प्षर में यह हमारे पास मजीद एक पर अटिशन ती इसक के लिए सेंस्ट чит जोन ह अगर आप यह देखें तो यह पार्टीशन है और यह पर रखी वी है और यह एजिया के अंदर कहीं भी अवलेबल नहीं है यह माइक्रोस्कोप पाक उस्याफ आफशोले ने परचीस की है डाक्र फसली फ्लीज थोड़ा सा अलबरेट करें इस माइक्रोस्कोप को यह पिसले साल ही यह वरजन जो है इसका लांच हुआ था मार्च 21 में और बकॉल उनके कि यह पहली दपा इस रीजन में आ रहा है और तिस इस पजली मैं सोरी यह पूछना चाहूंगा के आपके यह बड़ा एक अच्छी जदीद किसं की कुशीन है और आप इसे अपने कौन स इसमें यूज करते हैं और यह क्या स्टुडेंट को एजिली एकसेस इसके अपर है और क्या होगी और इसको आप फर्दर फिर फर्दर इसे आप इसे यूटिलाइज कैसे करेंगे इंडर्स्ट्री के पास क्यूंकि जैसे डाक्टर फरूख ने बताया कि अभी यह यह इजि इजिदा अवरल फर्दर फर्दर जाटर्स्टी Рैटर्स्ट mismos कि प्रूख जब हम अपलाई कर लेते हैं तो सेल आपडियाज करցए थे इसके साथ एक इंक्यूबेटर है वो इंशालला बहुत जल्द हम ठेच कर रहे हैं उसमें आप रखे आप 24 आउर की लाइव वीडियो उसमें रिकार्ड कर सकते हैं लाइव सेल एमेजिंग हम उसको कहते हैं और वो आपको बताएगी कि जब आपने ड्रग ट्रीट किया चार गंटे बाद क्या हुआ, आट गंटे बाद क्या हुआ, दस गंटे बाद क्या हुआ ना सिरफ यह के सर्पेस पे उसके सेल मेंब्रेन अगर हमारी स्टूडन्ट उसको समझते हैं तो सेल के अंदर क्या हुआ इस जो अर्गनलीज है उसके साथ क्या हुआ जो बाकि वो है सो जो फर्मसरोटिकल इंडस्ट्री है ते के इन यूटिलाइज इट एंड इस अमेजिंग पोटेंशल है इसमें अभी हमारे पास एकोड क्वेस्चन भी लाइब आ रहा है कि जु बच्छे जिन्होंने CS के बैगराउंड के साथ हैं can we are they eligible for the bio-informatics and for that? इस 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 पर आपन सी की आप है CS पर computer science पर FAC किया उना है FACP engineering आपकाइस है हमारी वीडियोज नहीं है वो हमारी जो बायर डेपार्मेंट कर पेज है पर भी मुझूट है दिफेंट वीडियो और उसमें भी हमने बताया है और हमारे अपकमिन जो टेस्ट की देट है बेसिकली हो 6th October और 10 October है जिसको हमारे टेस्ट होने जा रहे हैं स्टुडेंट आपके उसी बड़ा टॉन स्पॉर्ट परेजिस्टर करें हैं कि अप लोग एक रहिजा एंऑ आप लोग एक याव मैं रदेर्फटेओ इस हैं जो मंग आतल समें उसमें आप लोगने हम क्या को टुल समें खानी users पर दोन की आपके विजव के वेशनों में वंगल आपके आपनी किया हैं ु к्या ये बच्राग्यशत भाहें उसमें जियू प्रवें हुट्राइब करें अश्याने करें देवारा थाफिप्लाइब दुट्राइब का दूट्राइब करें पहलए है। कश्मीर कराची से हमारे थो फैसले बार के सुट्था आपर हैं आपगा हैं तो पर इंट्रनेशन स्टूडेंटेंट से लंकल कर तो हमारे जो हुख्षो फॉक्त ही अच्छी है और गूलाइफ प्रॉच्टिन दॉच हैं तो इस पर श्क्वार शेपर एक्ष़ होगा कर आपका क्या मॉडल है बेसिकली स्कॉलर्शिप का हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से बकाइदा हमारा जो है एक ओफिस डिजाइन किया गया है जो के सारी स्कॉलर्शिप पर काम करता और बकाइदा जैसी हमारे स्टूडेंट फर्स समेस्टर में होते हैं तो सबसे पहला तो हमारा मेरिट स्कॉलर्शिप होता है जो के हमारा टॉप रैंक स्टूडेंट होता है जो के फर्स्ट पर आता है मैरिट में ठीक है उसको जो है बेसिकली हम लोग जो है वो स्कॉलर्शिप जो है फुली फंडेट जिसके अंदर हंडेट पर्संट जो है उसके इसके इलावा ह स्टोडें पर समेस्टर जाता है तो a week ago पहां के पास टोटल कितनी पररसंटेज कंचे ओपर को culture स्टुड आज एएंक और 30% स्टुड एएंक आएंक इसtoo गुंध यॉझ है चिह को पहले स्टुड पहले स्कॉल अपत होगी को ऐसे एप का की ऊणां कि एंक यहां रुट पर साय तुड विब्ले टाब आए हो रिपना यहां व्मारत पेस्ट वो अगर अपने मेरित में top पर होता है तो उसको fully funded होता है वो उसको सारी scholarship मिलती है लेकिन उसको वो maintain करना होता है अगर वो maintain करेगा तो वो throughout 8 semesters for BS वो scholarship ले सकता है अगर वो maintain नहीं करेगा तो वो scholarship goes to the other Master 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 Sh tutte Soldier Master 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 जी बिल्कुल, कुछ प्रोग्राम्स के लिए तो इट हास अल्रीडी बेन डिसाइड़ के लिए उन के लिए डिए डिजाइड कर ली है, बाकि प्रोग्राम्स के लिए भी वो ये स्लोली ओफर कर रहे हैं, मेरे से जादा अच्छी इंफरमिशन आपको इस पारे में डॉक्र फजली वाहिद दे सकते हैं, डॉक्र फजली वाहिद प्लीज इस पारे में थोड़ा से एक्स्प्रेम कीज़ेगा जी, हमारे जो शुरू के पांच प्रोग्राम हैं, उसमें कापी अंडिस्टेंडिंग उनके साथ हो चुकी है, अब भी रिसेंटली हमारे कुछ डिलिगेशन, जो गुर्मेंट डिलिगेशन है, जो सेक्टरी है, वो भी वहाँ गायत है और उनकी कापी अच्छी जी, जी, उसमें कापी गॉर्मेंट पाकिस्तान भी है और जो जो अस्ट्रियन इनवर्मेंट उन्होंने भी कापी कमेंट्प्रेंट्स किये के वो उसको वेवाफ कर देंगे बहुत सारे जुशन फी और उसके अलावा उसको स्टाइपर्ण्स वगेरा जो है वो भी इन्श पहला ही गई है ये खबर भी कि ऑस्ट्रिया है अनूंस्ट फ्री एड्यूकेशन और स्कॉलर्शिप्स और इस्टूद्स वो गेट एड्यूकेशन फॉम पाक ऑस्ट्रिया फॉकॉख शिले ये तो काफी हमने लोगों को बताने की भी कोशिश किये विच इनीकनेस ऑफ प् स्कॉलर्शेन डियूकेशन फनीड्न माइब करते हैं। सेय। Secret Лких जवाने में हुं और में सेन वैप माईड़ी एक जी कॉर्य जवाने की है। तो यह basically हमारे पर cell culture की लाब है, जिसके अदर हम cell culturing करते हैं और eucleotic cells रहें उनका expression यहाँ पर check करते हैं, जो कि बहुत ज़ुरूरी होता है, किसी भी research के लिए, किसी भी product oriented research बनाने के लिए आप देखें, clear हम लोगोंने partitions लगा के दो setups बनाएं, ठीक है, for example, एक बिलकुल highly sensitive area है, जिसके अदर for example, कोई research चल रही है, तो दूसरी तरफ जो हम लोग facilitate कर सकें, और हमारे KPK के अंदर, मेरे knowledge के according, जो हो कोई भी ऐसी lab मौझूद नहीं है, जहां पर cell culture की या institute नहीं है, जह हम लोगोंने basically, यह lab है, यह सारा हमारा sensitive zone है, मैं आपको microscopy lab दिखाना चाहूँगा, मैं पर microscopy lab मौझूद है, जिसके अंदर अगर आप देखें, हम लोगोंने partitions is just dust free रखने के लिए बनाई की है, तो यह basically microscopy lab है हमारी, जिसके अंदर हमारे सारी microscopes मौझूद है, कुछ हमा और हमारे students successfully इन equipment को utilize कर रहे हैं और इने basically use कर रहे हैं, ना सिर्फ teaching के लिए, MS students हमारे research purposes के, तो हमारे पस लाइट microscope मौझूद है, हमारे पस लाइट microscope मौझूद है, यह आप देखें, फ्लोरी सेंस microscope मौझूद है, लाइका की company की है, लाइका is number one redone company है, और जमनी बेस, जमन जिसके लाइबर हमारे पस बीमेस के स्टूडेंट के लिए को उनका एक कोर एरिया होता है, तो टीशू प्रॉससिंग का unit हमारा साथ वाली lab में माचूद है, histology lab के नाम से है, जिसके अदर टीशू को ले के patient से बाइपसी करने के बाद, उसको प्रॉसस करने के बाद, उसक हमारी faculty इतली में जाके जो है वो basically factory के अंदर इसकी जो है वो करके आई है, training करके आई है, चोटी सी बात एक और मैं करूंगी, हमारे पास anatomy की lab भी है, और इसके अलावा हमारे पास यहां पर हमने पहले भी बात की थी कि यहां पर हमने पहले भी सारा setup है, जहां पर जिसको हम marine biotechnology के नाम से देए हैं, जहां पर हमारे जो आसपास की इनिवस्टी की student है और अगर उनके पास facilities नहीं है, तो इन्शाल्ला बहुत जल्द हम इसको open कर रहे हैं, उनके लिए minimum charges इसके रखेंगे ताकि जो भी इसके expenses है initial, और उमीद यह है कि इन्शाल्ला हम उसको open कर दें तो सरफ यह नहीं है कि हमारे अपनी students जो बाके students है वो भी इसके पिसरेटरी कर रहे हैं, हम अपने सारे students के लिए training अरेंज कर रहे हैं, और two weeks की training just recently in microscopy पी उनके अभी complete किये, तो सरफ वही student उस पर एंटर हो सकते हैं, जिसके पास certificate हो, training certificate हो तो पर उसको utilize कर से हैं Thank you so much Dr. Farooq, Dr. Humera, Dr. Fazli, it was indeed a wonderful visit to the Department of Biomedical Sciences at Pakhaaswali Institute of Applied Science and Technologies, I believe so, हमारे पास इसके पाकिस्तान में एक change आरही है, और education sector के अंदर ही, हमारे जो academicians है, हमारे जो leadership है, they are very much committed to bring the change in terms of giving the skills to the students, so that कि जो students है, वो एकानमी के ओपर बोज ना बने, किसी job seeker ना बने, बलके यह है कि उनके पास skill हो, वो अपना start-up, अपने spin-ups, अपने entrepreneurship की दूँ, अपने start-ups लांच करें, so it was really a very wonderful information session, अभी मैं एक credit आप लोगो जरूर देना चाहूं कि आप लोगो की commitment और आप लोगो का यह department इतना extensive है, yeah I think so we need another one hour to cover entire department, or even some of the department part, but yet the students are not, अभी resume नहीं हुए, और वो अभी आगे next weeks में resume हो जाएंगे, तो then उस वक्तों काफी अच्छा होगा, still your admissions are open, और अब आखर में अगर आपको कोई message देना चाहूंगा, thank you Ali Raza, thank you for brief description, हम मैं ज़रूर जो है इस प्रेटफॉर्म से, especially इस इस उनिवर्स्टी के पेज पेज पे, क्योंके इस वक्त हम live हैं, तो मैं के message देना चाहूंगा, ना सिर्फ student community, students, industry के लोग जो है, industrialist है, जार से बाते social media के पेज है, इसको लोग विजट कर रहे होते हैं, इंडेस्ट्री से लोग आएं, researchers, especially researchers, बहुत इंटरस्ट लेते हैं इन चीज़ों में, faculty members from other institute or students, जिस किसम की कोई क्यों हो, you can contact us, आप लोग highly welcome है, आप आएं यहां पर आके, हमारे institute को, हमारे department को especially visit करें, और इन facilities को जो कि हमने पूरी coverage करने की कोशिच किये, और अली रजन जो है, बहुत अच्छे तरीके से आपने हमारे सब विजिज़ किया है, हम लोगों ने लैप्स को देखा है, तो आप आके real life में जो है, वो इसको देखें, और किस तरह की facilities मौझूद है, और basically पाक ऑस्टिया फाक शुले का जो मौडल है, वो किस तरीके से यहाँ पे successfully implement किया गया, और हम कोशिच कर रहे हैं, कि उसको मजीद बहतर बना सके, और बहुत अच्छा जो है, वो product oriented और industry oriented जो प्रॉजेक्स हैं, ना सिर्फ पूरे पाकिस्तान से लोग आ रहे हैं, लेकिन हरीपूर और हजारा और KPK की जो अवाम हैं, उनको तो यहाँ समझे, उनके घर के अंदर ये चीज़ है, ठीक है, तो वो easily यहाँ पर आ सकते हैं, और catch हो सकते हैं, मैं बड़ा, मतलब यह blast feel करता हूँ, sometimes कि हमेंग यहाँ लाया गया, और हम यहाँ पर काम कर रहे हैं, और बहुत ही जो है, वो हम लोगों ने भी अपनी तर से पूरी कोशिक किये, एक अच्छा साइटप बना के, एक फाकुष उले का मॉडल जो है, वो हमाम के सामने लाएं, और इसको सक्सेस्फुली जो हो इंप्लिमेंट इसको सब्सक्राइब करें, तैंक यू सो मैं चली रेसा हैं आप यहाँ पर हमायासाता आज मॉढजूद हे श्पीच पे, तैंक यू, थैंक यू, जो, सत्वेशिक को इनन ने रहा है है, तेंक यू, ने तो, इससे में थे मुझते हैं, आपक्शों आपैर से फजाएंगो